क्या आप बता सकते हैं किसी पौधे को मिट्टी में लगाने के लिए क्या-क्या करना पड़ता है? हाँ, पौधों को लगाने के लिए हमें मिट्टी का गमला, मिट्टी, पानी और वनस्पति इन सभी चीज़ों की आवश्यकता होती है। क्या पेड़ पौधे मिट्टी के बिना जी सकते हैं? पौधों को बढ़ने के लिए मिट्टी की आवश्यकता होती है। क्या आप बता सकते हैं मिट्टी हमारे लिए इतनी महत्वपूर्ण क्यों है? यदि आपने अपने आसपास की भोजन श्रृंखला देखी हो, जैसे वनस्पति को हिरन खाते हैं, हिरन को बाघ खाता है, मछलियां शैवाल खाती है और मछलियों को सारस अथवा मानव खाते हैं। शैवाल छोटी मछलियों द्वारा खाया जाता है। छोटी मछलियों को बड़ी मछलियां खाती हैं। बड़ी मछलियों को मगरमच्छ खा जाता है। हम मानव भी पेड़ पौधों और वनस्पतियों का सेवन करते हैं। हम सब शाकाहारी, मांसाहारी और सर्वभक्षी प्रत्यक्ष या फिर अप्रत्यक्ष रूप से अन्न के लिए वनस्पतियों पर निर्भर होते हैं। लगभग सभी वनस्पतियों को विकास के लिए मिट्टी की आवश्यकता होती है। फिर भी शैवाल और जलपर्णी जैसी कुछ पानी में रहने वाली वनस्पतियां होती हैं जिनका विकास मिट्टी के बिना भी हो सकता है। अब हम मिट्टी इस विषय का अध्ययन करने वाले हैं। मिट्टी एक प्राकृतिक संसाधन है जो पृथ्वी की ऊपरी सतह पर मिलता है। मिट्टी में कुछ अजैविक पदार्थ, कुछ जैविक पदार्थ, खनिज, वायु, पानी इत्यादि प्राप्त होता है। चलिए अब हम मिट्टी का निरीक्षण करते हैं। मिट्टी की रचना कैसी होती है? मिट्टी की रचना उसमें पाए जाने वाले कणों के आकार पर निर्भर होती है। मिट्टी पत्थर से तैयार होती है। उष्णता, बारिश और वायु पत्थर का रूपांतरण मिट्टी में करते हैं। मिट्टी की रचना का महत्व क्या है? मिट्टी की उर्वरकता उसकी रचना पर निर्भर होती है। मिट्टी की उत्तम रचना वनस्पतियों के योग्य विकास के लिए उपयुक्त होती है। जड़ों को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन की आपूर्ति होती है। जल निकास अच्छी तरीके से होता है, जिसके कारण पौधों की जड़ों का अच्छा विकास होता है और जिसके परिणाम स्वरूप हमें अच्छा उत्पादन मिलता है। जब हम मिट्टी का निरीक्षण करते हैं तब हमें ज्ञात होता है कि मिट्टी में विविध आकार के मृदा के कण होते हैं। जब मिट्टी में बालू जैसे कणों की मात्रा अधिक होती है तब उसे बालुई मिट्टी कहा जाता है।
बालुई मिट्टी से पानी आसानी से और जल्द गति से बह जाता है, इसीलिए बालुई मिट्टी पानी को पकड़ कर नहीं रख सकती। बालुई मिट्टी की पानी को धारण करने की क्षमता अर्थात जल संधारण की क्षमता कम होती है। इस कारण यह मिट्टी पोषक पदार्थों की आपूर्ति नहीं कर पाती। पेड़ पौधों के विकास के लिए आवश्यक पोषक तत्व पानी में घुले होते हैं और पेड़ पौधों की जड़ें उसे अवशोषित करती हैं अर्थात चूस लेती हैं। इस कारण बलुई मिट्टी कम उपजाऊ होती है। यह मिट्टी सिलिकॉन डाइऑक्साइड इस खनिज से तैयार होती है। ये मिट्टी जोतना या इस मिट्टी पर हल चलाना आसान होता है। मिट्टी का दूसरा प्रकार है दोमट मिट्टी। इस मिट्टी के कण बलुई मिट्टी की तुलना में छोटे होते हैं, लेकिन चिकनी मिट्टी से बड़े होते हैं। इस प्रकार की मिट्टी के कण मध्यम आकार के होते हैं। इस मिट्टी में जैविक पदार्थ विपुलता से होते हैं, जैसे पेड़ों के पत्ते, मृत पदार्थ और प्राणियों के अवशेष, कुछ सूक्ष्म जीव इत्यादि। बलुई मिट्टी की अपेक्षा इस प्रकार की मिट्टी में जल संधारण की क्षमता अधिक होती है, लेकिन चिकनी मिट्टी की तुलना में ये क्षमता कम होती है। बलुई मिट्टी की तुलना में ये मिट्टी अधिक पोषक पदार्थों की आपूर्ति कर सकती है। बलुई मिट्टी की अपेक्षा इस मिट्टी पर हल चलाना आसान नहीं होता। इस मिट्टी को तलछटी मिट्टी भी कहते हैं। मिट्टी का तीसरा प्रकार है चिकनी मिट्टी। मिट्टी के इस प्रकार में मिट्टी के कण आकार में अत्यंत छोटे होते हैं। मिट्टी के इन छोटे कणों का प्रमाण तलछटी मिट्टी से अधिक होता है। इस मिट्टी का स्पर्श अत्यंत मुलायम होता है। चिकनी मिट्टी में पानी को धारण करने की क्षमता अर्थात जल संधारण की क्षमता बलुई मिट्टी और तलचिट्टी मिट्टी से अधिक होती है। इस कारण इस मिट्टी द्वारा वनस्पतियों को ज़्यादा पोषक तत्व मिलते हैं। इस मिट्टी के जुताई करना अर्थात इस मिट्टी पर हल चलाना कठिन होता है। अब अलग-अलग जगहों से मिट्टी के नमूने इकट्ठे कीजिए। इनके रंगों का निरीक्षण कीजिए। आपने ये अवश्य निरीक्षण किया होगा कि मिट्टी अलग-अलग रंगों की होती है, जैसे काला, लाल, तांबे का रंग, पीला रंग या फिर धुमैला रंग।
इसका कारण होता है उस मिट्टी में पाए जाने वाली सामग्री, जो उसे वह रंग प्रदान करती है। क्या आप बता सकते हैं कि कोकण की मिट्टी का रंग कौन सा है? कोकण की मिट्टी का रंग लाल होता है। क्या आप इसका कारण बता सकते हैं? इस मिट्टी में अधिकतर लोहे के यौगिक पाए जाते हैं। इस कारण इस मिट्टी का रंग लाल होता है। मिट्टी का रंग ये मिट्टी की बनावट पर निर्भर होता है, जैसे क्या वह मिट्टी बलुई या फिर दोमट या फिर चिकनी मिट्टी है। उसमें पाए जाने वाले जैविक और रासायनिक पदार्थ जैसे खड़िया और लोह इत्यादि। मिट्टी का रंग अप्रत्यक्ष रूप से मिट्टी की विशेषताओं के बारे में बताता है, जैसे मिट्टी की उर्वरकता, पानी के बहाव की क्षमता, जल संधारण की क्षमता इत्यादि। मिट्टी के विभिन्न उपयोग कौन से हैं? मिट्टी वनस्पति के संवर्धन में मदद करती है। मिट्टी वनस्पतियों के विकास में सहायक होती है और पोषक तत्वों की आपूर्ति करती है। बार-बार एक ही फसल के कारण मिट्टी की उर्वरकता कम होती है। इसे हम कहते हैं कि जमीन बंजर बन गई है। यदि हम फसलों की बुआई आवर्तन में करें तो मिट्टी की उर्वरकता बनाए रख सकते हैं। मिट्टी पानी के संरक्षण में मदद करती है। आपने इस प्रकार का नारा अवश्य सुना होगा, अधिक वृक्ष लगाइए और पृथ्वी को बचाइए। सोचिए, हमें ऐसे नारों की आवश्यकता क्यों है? हमें अधिकाधिक वृक्ष क्यों लगाने चाहिए? मिट्टी पानी को पकड़ कर रखती है, अर्थात जल संधारण करती है। जब पेड़ पौधे लगाए जाते हैं, उनकी जड़ें मिट्टी को एक साथ बांधे रखती हैं। इसके फलस्वरूप मिट्टी की ऊपरी उपजाऊ सतह बह जाने से बचाई जा सकती है। इसके सिवाय छोटे-छोटे बांध बनाकर पानी को रोका जा सकता है और तालाबों में पानी इकट्ठा किया जा सकता है, क्योंकि मिट्टी पानी को पकड़े रखती है। इकट्ठा किया हुआ यह पानी भूजल स्तर बढ़ाने के लिए मदद करता है, जिसका इस्तेमाल हम साल भर के लिए कर सकते हैं। ये तरीका भारत देश के गांवों को अकाल मुक्त करने के लिए अत्यंत उपयुक्त है। मिट्टी की एक और विशेषता है, उसकी आकार्यता। क्या आपने कभी इस बात का विचार किया है कि मिट्टी के बर्तन, दिए, पुतले, ईंटें, इन सब चीज़ों को बनाने के लिए किस पदार्थ का उपयोग होता है? मिट्टी के बर्तन, दिए तथा पुतले बनाने के लिए मिट्टी का उपयोग किया जाता है। कुम्हार पानी में मिट्टी भिगोता है, उसे एक पहिए पर रखकर उसे आकार देता है। वो मिट्टी से बर्तन और दिए बनाता है। उसके बाद ये बर्तन सुखाए जाते हैं ताकि उन्हें स्थायी रूप से वही आकार प्राप्त हो सके।
हम मिट्टी को कोई भी आकार दे सकते हैं और मिट्टी की इसी विशेषता को आकार्यता या दूसरे शब्दों में ढलनशीलता भी कहा जाता है। क्या आपको पता है हमारे घर में जो प्यालियाँ होती हैं या बाथरूम की फर्श या फिर प्रयोगशाला के उपकरण, इन सबको तैयार करने में किस पदार्थ का उपयोग होता है? इस मिट्टी को चीनी मिट्टी क्यों कहते हैं, क्या आपको पता है? ये मिट्टी चीन में मिलती है। जब ये मिट्टी भूनी या फिर सेकी जाती है तब उस पर एक प्रकार की चमक दिखाई पड़ती है और वो अत्यंत कड़ी और ठोस बन जाती है। इसीलिए हम इस मिट्टी का उपयोग चाय की प्याली और अन्य मिट्टी के बर्तन बनाने के लिए करते हैं। चीनी मिट्टी को ही केओलियन भी कहते हैं। गणपति की मूर्तियां बनाने के लिए आप किस मिट्टी का इस्तेमाल करेंगे ताकि वे मूर्तियां पर्यावरण के लिए अनुकूल हो सकें? हम गणेश की मूर्तियां खड़िया अर्थात शाड़ू मिट्टी से बना सकते हैं। ये मिट्टी सफ़ेद रंग की होती है और ये मिट्टी पुतले तथा मूर्तियां बनाने के लिए उपयुक्त होती है। बहुत बार गणपति की मूर्तियां कैल्शियम सल्फेट अर्थात प्लास्टर ऑफ पेरिस से बनाई जाती है। प्लास्टर ऑफ पेरिस से बनी मूर्तियां पानी में घुल नहीं पाती, इस कारण ये मूर्तियां पर्यावरण के लिए अनुकूल नहीं होती। हम सब ने हमारे पर्यावरण का संरक्षण करना चाहिए और हमारे आसपास का प्रदूषण कम करना चाहिए। हमारे घर के बर्तन बनाने के लिए कौन सी मिट्टी इस्तेमाल की जाती है? कौन सी मिट्टी घर और कार्यालय में रखे वनस्पतियों का विकास करने के लिए उपयुक्त होती है? ये मिट्टी लाल रंग की होती है और उसे टेराकोटा कहते हैं। मुल्तानी मिट्टी ये सौंदर्य प्रसाधन तैयार करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। इस मिट्टी का स्पर्श अत्यंत मुलायम होता है। के वैज्ञानिक विश्लेषण के आधार पर हम मिट्टी के विविध गुणधर्म जैसे मिट्टी की उर्वरकता, मिट्टी का पोषण स्तर इत्यादि के बारे में जान सकते हैं। इस वीडियो के अगले भाग में हम मिट्टी का परीक्षण किस प्रकार किया जाता है इसके बारे में जानने वाले हैं। आप बता सकते हैं कि लीची ये फल महाराष्ट्र में क्यों नहीं उगते? सेब हिमाचल प्रदेश तथा कश्मीर में ही क्यों उगते हैं? विशिष्ट प्रकार की फसलें योग्य तरह से उगने के लिए विशिष्ट प्रकार की मिट्टी और विशिष्ट प्रकार की जलवायु आवश्यक होती है। मिट्टी के विविध घटकों को जानने के लिए हम इस मिट्टी का परीक्षण कर सकते हैं। इसके अलावा मिट्टी में जो कमियां होती हैं उसे किस प्रकार ठीक किया जाए इसका भी ज्ञान हम इन परीक्षणों द्वारा कर सकते हैं। पीएच का मान और विद्युत वाहकता इन दो परीक्षण पद्धतियों द्वारा मिट्टी का परीक्षण किया जा सकता है, जिसके आधार पर मिट्टी के गुणधर्मों को परखा जा सकता है। भारत सरकार ने अनेक केंद्रों का निर्माण किया है जहां पर किसान उनके खेत की मिट्टी का परीक्षण कर सलाह मशवरा पा सकते हैं, जिसके आधार पर वे ज़मीन में आवश्यक बदलाव कर सकते हैं और उन्हें इसके फलस्वरूप अच्छी फसल मिल सकती है। मिट्टी को उपजाऊ रखने के लिए कौन सा पीएच मूल्य आवश्यक रहता है?
छः दशमलव पाँच से सात दशमलव पाँच पीएच मूल्य वाली मिट्टी को उपजाऊ कहते हैं। यदि मिट्टी का पीएच मूल्य छः से कम होता है तो वह अम्लीय मिट्टी कहलाती है और अगर पीएच मूल्य आठ से अधिक हो तो उसे क्षारीय मिट्टी कहते हैं। इन दोनों परिस्थितियों में मिट्टी अनउपजाऊ या फिर बंजर होती है। जैविक पदार्थों का मिट्टी में अस्तित्व उस मिट्टी को पोषकता देने का काम करता है, जिस कारण मिट्टी में ये पदार्थ नहीं होते हैं, वे मिट्टी बंजर होती है। यदि मिट्टी में बहुत कम पानी हो या फिर बहुत अधिक मात्रा में पानी हो तो क्या होगा? इन दोनों परिस्थितियों में किसान उस मिट्टी में फसल नहीं ले सकता। यदि एक ही फसल बार-बार ले तो क्या होगा? इससे भी मिट्टी की उर्वरकता कम हो जाएगी, क्योंकि वह फसल मिट्टी से एक ही प्रकार के पोषक तत्व का उपयोग करेगी, जिसके कारण फसल का उत्पादन कम हो जाएगा। इसीलिए किसी भी मिट्टी के लिए अलग-अलग प्रकार की फसलें लेना योग्य रहता है। उदाहरण के लिए फलयुक्त फसलों के कारण गेहूं के फसल से जो पोषक तत्व मिट्टी से कम हो जाते हैं वे हमें पुनः प्राप्त होते हैं। इस कारण जब गेहूं की फसल के उपरांत फलयुक्त फसलों की बुआई की जाती है, इसे रोटेशन पद्धति अर्थात आवर्तन पद्धति कहा जाता है। क्षारयुक्त पानी का प्रयोग, कीटनाशक रासायनिक खाद का उपयोग मिट्टी की बनावट को बिगाड़ देता है, जिस कारण मिट्टी बंजर बन जाती है, अर्थात ऐसी जमीन फसलों के लिए उपयुक्त नहीं रह सकती। जागतिक मृदा दिन कब मनाया जाता है? पाँच दिसंबर को जागतिक मृदा दिन मनाया जाता है। थोड़ा विचार कीजिए और इन प्रश्नों के उत्तर लिखिए। यदि आप अपने दोस्त के साथ चांद पर गए और चांद पर पैर रखने के बाद आपके दोस्त ने आपको पुकारा, क्या अपने दोस्त की पुकार आप सुन सकेंगे या नहीं? बताइए क्यों? यदि दस मंजिला इमारत है, आपने तीसरी मंजिल पर टंकी बिठाई है, तो क्या आप सभी मंजिलों को पानी पहुंचा पाएंगे? हाँ या ना, और क्यों? प्रश्न तीन, ठंड में जब तापमान शून्य डिग्री सेल्सियस पर जाता है तब नल फूट जाते हैं। आपके विचार में ऐसा क्यों होता होगा?